हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए Balancing of Redox Reaction में नेक्स्ट वीडियो लेकर आ गए हैं जिसमें हम Redox Reaction को बैलेंस करेंगे BASIC MEDIUM में, लेकिन मेथड होगा हमारे पास अगेन वही मेथड, ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड से हम बैलेंस करने वाले हैं BASIC MEDIUM में। रूल्स वही रहेंगे जैसे एसिडिक मीडियम में हमने किया था, एक दो रूल चेंज होगा उसको देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला बच्चे जो काम करना है आपको वो करना है सभी के क्या लिखोगे आप, ऑक्सीडेशन नंबर लिखोगे। ऑक्सीडेशन नंबर लिखो सबसे पहला काम। तो देखिए जिंक का ऑक्सीडेशन नंबर है यहां पर जीरो, सेंट्रल एलिमेंट का लिखेंगे नाइट्रोजन का तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से एक गया तो कितना हो जाएगा प्लस फाइव ऑक्सीडेशन नंबर। यहां पर कितना oxidation number plus two, nitrogen का ऑक्सीडेशन नंबर है यहां पर माइनस थ्री, ठीक है। लिख लिया ऑक्सीडेशन नंबर। सेकंड चेक करिए ऑक्सीडेशन किसका हुआ है और चेक करिए रिडक्शन किसका हुआ है और कितने इलेक्ट्रॉन लॉस हुए और कितने इलेक्ट्रॉन गेन हुए हैं, पहले ये चेक करिए। तो जिंक का ऑक्सीडेशन हुआ है तो जिंक जीरो से कहां गया प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट पे, प्लस टू पे, तो दो इलेक्ट्रॉन लॉस हुए हैं और हुआ है ऑक्सीडेशन। नाइट्रोजन चेक करिए कहां गया प्लस पांच से माइनस तीन पे, सोचो प्लस पांच से प्लस चार, plus three, plus two, plus one, zero, minus one, minus two, तो माइनस थ्री, कितने स्टेप आए देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो आठ इलेक्ट्रॉनों का गेन हुआ है। तो कितने इलेक्ट्रॉन गेन हुए हैं बच्चे यहां पर, आठ इलेक्ट्रॉन गेन हुए हैं। और ये प्रोसेस कौन सा है हमारे पास, रिडक्शन का प्रोसेस है। यहां तक की कहानी या पिक्चर आपको क्लियर होनी चाहिए बिल्कुल, कितने इलेक्ट्रॉन लॉस हुए कितने इलेक्ट्रॉन गेन हुए। थर्ड स्टेप क्या करेंगे आप, लॉस्ट इलेक्ट्रॉन किसके इक्वल होने चाहिए हमारे पास, गेन्ड इलेक्ट्रॉन्स के, कि जितने इलेक्ट्रॉन लॉस हुए हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन क्या होने चाहिए गेन। तो by multiplying with suitable number आप इनको इक्वल कर सकते हैं। कैसे चेक करते हैं, यहां पर तो है बच्चे आठ इलेक्ट्रॉन गेन, यहां पर है बच्चे दो इलेक्ट्रॉन लॉस, दो ही हुए हैं ना, तो इनको सेम करने के लिए आपको किसको कितने से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, चार से, तो भी आठ हो गया, नहीं होगा, बिल्कुल होगा, तो कर दीजिए मल्टीप्लाई। तो इसकी मल्टीप्लाई कर देता हूं मैं बच्चे किसके साथ, फोर के साथ, विद फोर, तो यहां पर फोर आ जाएगा, that is four Z N plus N O three negative as it is रहेगा, N O three negative goes to, यहां पर फोर आ जाएगा आगे, तो क्या हो जाएगा हमारे पास four Z N two plus plus, इसकी मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं तो एन एच फोर पॉजिटिव आ जाएगा एज इट इज। यहां तक कहानी है क्लियर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसा हमने एसिडिक मीडियम में कहा किया था वैसा ही BASIC MEDIUM में होने वाला है। अब पिक्चर में ट्विस्ट आएगा थोड़ा सा, अब या इसके बाद थोड़ा सा। फोर्थ स्टेप में आप क्या करेंगे, देखिए जिस साइड जितनी ऑक्सीजन की कमी है उतने ही पानी डाल देंगे आप। देखिए क्या लिख रहा हूं मैं, जिस साइड जितनी ऑक्सीजन की कमी है, ऑक्सीजन की कमी है उतने ही पानी डाल दो। ठीक है, चलिए किस साइड कितनी ऑक्सीजन अभी चेक कर लो। यहां तीन ऑक्सीजन है बच्चे, तीन, यहां कोई ऑक्सीजन नहीं है, तो इस साइड में क्या लिख दो, तीन पानी, तीन पानी। अब तक की कहानी भी बिल्कुल सेम है जैसा एसिडिक मीडियम में पढ़ रहे थे। जिस साइड जितनी ऑक्सीजन की कमी है उस साइड उतने ही पानी डाल दोगे, डाल दिए हैं। अब कहानी में ट्विस्ट आने वाला है। अब कहानी में अब आपको चेक करना है कि हाइड्रोजन किस साइड में कितनी कमी, ये सोच लीजिए बस, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप जो अभी आने वाला है, जो फिफ्थ स्टेप अभी आने वाला है, that is the quite important. अब हाइड्रोजन चेक करो किधर कितनी है। यहां हाइड्रोजन है बच्चे चार, देखो चार और तीन दूनी छह, चार और छह कितनी हाइड्रोजन है यहां पर, दस हाइड्रोजन है। कितनी हाइड्रोजन है, दस। अभी स्टेप चेंज होगा बस, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी है उतने ही पानी डाल दो। बोलो इधर हाइड्रोजन कितनी है, दस, यहां कितनी हाइड्रोजन, जीरो, तो यहां कितनी हाइड्रोजन की जरूरत है, दस हाइड्रोजन की, तो दस पानी डाल दो इधर। क्या डाल दो, नीचे लिख दो मैं इसको, एक सेकंड रुकिए, क्या डाल दूं, दस पानी डाल दो। I repeat, जब आप ऑक्सीजन बैलेंस कर लेंगे उसके बाद आपको क्या करना है, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी है उस साइड उतने ही पानी डाल दो, डाल दिए। और उससे ऑपोजिट साइड, जिस साइड आपने पानी लिखा है ना हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए, हाइड्रोजन को, ठीक, जिस साइड आपने पानी लिखा उसे उल्टी साइड उतने ही OH नेगेटिव डाल दो। तो मैंने दस पानी इधर डाले तो दस OH नेगेटिव मैं इधर डाल देता हूं, दस OH नेगेटिव। अब जो ये इक्वेशन आएगी, अब आपके पास ये बैलेंस्ड इक्वेशन हो जाएगी। देखें क्या आएगी हमारे पास final equation, four Z N, four Z N plus N O three negative, N O three negative plus ten water, ten water goes to four Z N two plus, four Z N two plus plus N H four positive, N H four positive plus ten O H negative, ten O H negative plus तीन वाटर, प्लस में आ गया तीन वाटर। ठीक है, क्लियर है यहां पर, क्लियर है। तो यहां पर मैं लिखूं फिफ्थ स्टेप में क्या किया हमने, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी है उस साइड उतने ही, उस साइड उतने ही पानी डालो और उससे अपोजिट साइड, अपोजिट साइड उतने ही OH नेगेटिव डालो या लिखो। ये स्टेप इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। तो देखिए अब क्या होगा, यहां पर तो है दस पानी, यहां पर है तीन पानी, तो ये अपोजिट साइड में इस तीन पानी को उस साइड ले जाऊं तो दस पानी में से घट जाएंगे ना। अरे तीन पानी को उस साइड लेके जाऊंगा तो दस पानी में से घट जाएंगे ना, तो उस साइड कितने पानी बच जाएंगे आपके पास, सात पानी बच जाएंगे, सात। तो फाइनल इक्वेशन क्या आ जाएगी देखो, four Z N plus N O three negative, इस तीन पानी को इधर ले आओ, दस में से घट जाएंगे ये, तो बच जाएंगे सात पानी, सात पानी goes to four Z N two plus plus ammonium ion N H four positive plus ten O H negative. अब जो ये इक्वेशन आई है ना, ये equation, this is the finally balanced chemical equation या balanced Redox Reaction. I hope आपको ये लास्ट वाला स्टेप इतना अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल में लिखता हूं और लास्ट वाले स्टेप को और भी क्लैरिफाई करते हैं। Let's proceed. तो चलिए स्टूडेंट्स इस इक्वेशन को और बैलेंस करते हैं बेसिक मीडियम के अंदर। चलो भाई आसान है, बिल्कुल आसान है होना। ऑक्सीडेशन नंबर लिख दीजिए सबके, यहाँ पर जीरो है, थ्री टू सिक्स में से एक गया तो पांच है, प्लस फाइव, चार में से एक गया तो तीन, तो माइनस थ्री नहीं, यहाँ पर आ जाएगा बच्चे प्लस थ्री, यहाँ पर है बच्चे नाइट्रोजन पे माइनस थ्री, ठीक है। चलिए एल्यूमिनियम जीरो से कहाँ जा रहा है बच्चे, प्लस थ्री पे जा रहा है, तो तीन इलेक्ट्रॉन लॉस मतलब हो रहा है ऑक्सीडेशन। नाइट्रोजन पांच से तीन पे जा रहा है बच्चों, पांच से तीन पे, तो आठ इलेक्ट्रॉनों का क्या हो रहा है गेन, तो आठ इलेक्ट्रॉन गेन हो रहे हैं, तो क्या हो रहा है बच्चे, रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। फिर अगली कहानी पाइए, लॉस्ट इलेक्ट्रॉन गेन इलेक्ट्रॉन के इक्वल होने चाहिए, तो तीन को आठ के इक्वल करना है, तो कैसे करूं, इधर मल्टीप्लाई कर दूं मैं आठ से, इधर मल्टीप्लाई कर दूं मैं तीन से, एलसीएम नहीं ले लेंगे दोनों का, चौबीस चौबीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा चौबीस चौबीस, तो तीन वाले की तो मल्टीप्लाई कर देंगे हम आठ से और आठ वाले की मल्टीप्लाई कर देंगे हम तीन से, ठीक है। तो फाइनली इक्वेशन क्या आ जाएगी देखिए हमारे पास, यहाँ पर आठ से मल्टीप्लाई हुई है तो बच्चे हो जाएगा eight A L aluminium plus इसकी मल्टीप्लाई तीन से हुए तो क्या हो जाएगा थ्री एन ओ थ्री नेगेटिव। आगे चलिए, गोज टू, इसकी मल्टीप्लाई कितने से हुई है, आठ से ना, आठ से, तो हो जाएगा eight A L O H four, रुकिए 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 भाई रुकिए रुकिए, ओ एच फोर नेगेटिव। देखो इसके आठ से मल्टीप्लाई करी मैंने, आठ आ गया, आठ एल, इसके आगे भी तो आठ आएगा, इसके आगे कितना आ गया तो तीन तीन, तो इसके आगे भी कितना आएगा तीन, तो प्लस में तीन अमोनिया आ जाएंगे, तीन अमोनिया। ठीक है, क्लियर है यहां तक का पिक्चर। अब आगे चलते हैं, जिस साइड जितनी ऑक्सीजन की कमी है उतने ही पानी डाल दो। ऑक्सीजन काउंट करो भाई, यहाँ कितनी है, थ्री थ्री जा नाइन ऑक्सीजन है। यहाँ ऑक्सीजन काउंट करो, देखो ये चार और आठ, चार अट्ठा बत्तीस, मल्टीप्लाई होगी कहीं, चार और आठ बारह जोड़ दो, नहीं मल्टीप्लाई, फोर एट जा कितने हो जाएंगे बत्तीस ऑक्सीजन। यहां पर कितनी ऑक्सीजन है, नौ ऑक्सीजन, और कहीं तो ऑक्सीजन नहीं है ना, तो कितनी ऑक्सीजन की कमी है उस साइड में, बत्तीस में से नौ, तो I think तेईस ऑक्सीजन की जरूरत है, तेईस और नौ बत्तीस। इस साइड, इस साइड कितनी ऑक्सीजन की कमी है, तेईस ऑक्सीजन की कमी है, देखो तेईस और नौ बत्तीस हो जाएगा। तो इस साइड कितने पानी डाल दो, देखो जिस साइड जितनी ऑक्सीजन की कमी उतने ही पानी डाल दो। तो लेफ्ट साइड में तेईस पानी डाल देता हूं मैं, तो मैंने डाल दिया यहां पर लेफ्ट साइड में तेईस पानी। देखिए लेफ्ट साइड में मैंने कितने पानी डाल दिए हैं, तेईस पानी। क्लियर है यहां तक पिक्चर, बहुत क्लियर है सर। आगे चलो, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी है उस साइड उतने ही पानी डालो। अब हाइड्रोजन की कमी देखो किस साइड है, हाइड्रोजन काउंट करो, यहां तेईस दूनी कितनी होगी हाइड्रोजन, छियालीस हाइड्रोजन बच्चे, देखो ना तेईस दूनी छियालीस हाइड्रोजन। यहां हाइड्रोजन चेक करना कितनी है, आठ चौका बत्तीस और तीन तीन जा कितने हो जाएंगे नाइन, तो यहां पर है इकतालीस हाइड्रोजन। क्लियर करेंगे पिक्चर, बिल्कुल क्लियर, किसी भी तरह का कोई भी डाउट नहीं रखने वाले हम, ठीक है। इधर छियालीस हाइड्रोजन है ना, देखो तेईस दूनी छियालीस हाइड्रोजन, इधर आठ चौका बत्तीस हाइड्रोजन और थ्री थ्री जा नाइन हाइड्रोजन है, तो इकतालीस हाइड्रोजन। किस साइड में हाइड्रोजन की कमी है बोलो, छियालीस और इकतालीस, तो यहां पर पांच हाइड्रोजन की कमी है या नहीं है, देखो इकतालीस में पांच जोड़ो तो छियालीस आएगा। तो देखो क्या लिखा है, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी उस साइड उतने ही पानी डालो, पानी डालने, इस साइड पांच हाइड्रोजन की कमी है ना पांच, तो इस साइड पांच पानी डालो, पांच पानी, क्लियर, डाल दिए पांच पानी। अब आगे बढ़ो, जिस साइड जितने हाइड्रोजन की कमी उस साइड उतने ही पानी डाल दो, हमने डाल दिए उतने ही पानी। उससे ऑपोजिट साइड, उससे उल्टी साइड में, इससे ऑपोजिट साइड कौन सी हो गई, ये, ये उस साइड उतने ही OH नेगेटिव डाल दो, जितने पानी डाले हैं ना हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए, उससे ऑपोजिट साइड उतने ही OH नेगेटिव डाल दो। तो इधर पांच OH नेगेटिव डाल दिए, क्या डाल दिए, पांच OH नेगेटिव। क्लियर है? इन पानी को कुछ नहीं बोलना, ये काउंट नहीं करना, ये तो ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए थे। ये किसके को लाएगा, जो हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए पानी डाला गया था। अब चलिए फाइनल इक्वेशन को लिख लेते हैं हम। तो क्या आएगा बच्चे, तेईस एच टू as it is, आठ aluminium as it is, three nitrate ion as it is, पांच O H negative as it is goes to eight A L O H four negative as it is, three ammonia as it is, plus में पांच पानी एज इट इज। अब और भी फाइनल बनाने के लिए पानी को घटा दो, इधर पांच पानी है, इधर तेईस पानी है, तो पांच पानी इधर आकर तेईस पानी में से घट जाएंगे, तो तेईस में से पांच घटाओगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठारह पानी। तो फाइनली इक्वेशन आ जाएगी हमारे पास अट्ठारह पानी plus eight aluminium plus three nitrate ion plus पांच O H negative ion goes to eight A L O H four negative ion plus three ammonia. तो देखिए ये BASIC MEDIUM में इक्वेशन क्या हो गई है बच्चे, बैलेंस हो गई है in BASIC MEDIUM, BASIC MEDIUM में, hence the equation is balanced. ये वाला स्टेप आपको क्लियर करना है। एक एग्जाम्पल और लेंगे, लास्ट एग्जाम्पल बस। तो चलिए स्टूडेंट्स ये लास्ट इक्वेशन बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। Redox Reaction है, डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन आ गई है दोबारा से, जैसा हमने एसिडिक मीडियम के अंदर किया गया था उसी तरह से ये भी इक्वेशन आ गई है। तो इसमें भी ध्यान रखना है भाई, इंटेलिजेंट बच्चे या जो भी बच्चे हैं ध्यान रखें। यहाँ पर क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर है जीरो, यहाँ पर हो गया माइनस वन बच्चे, यहाँ पर कितना हो गया माइनस वन, तो एक इलेक्ट्रॉन गेन हो गया। अब यहाँ क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो, यहाँ देखो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से एक गया प्लस फाइव, प्लस फाइव, तो यहाँ पर आ गए हैं प्लस फाइव पे, तो पांच इलेक्ट्रॉन क्या हो गए हैं लॉस। अब क्या करेंगे, लॉस्ट इलेक्ट्रॉन गेन्ड इलेक्ट्रॉन के इक्वल होने चाहिए, तो यहां पर कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, पांच से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब ध्यान से देख लेना, जब आप यहां से पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पांच क्लोरीन हो जाएगी यहां पर, और एक क्लोरीन ये वाली, तो छह क्लोरीन होगी ना। तो इसके सामने आप पांच नहीं लिख सकते, यहां पांच नहीं लिख सकते, यहां तीन लिखना पड़ेगा आपको। समझो इस बात को बेटा, ये सोचने वाली बात है। आप यदि यहां पर पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो पांच सी एल टू हो गए तो दस क्लोरीन हो जाएंगी ना, तो पांच ही आएंगी, इसकी मल्टीप्लाई करनी है तो, तो छह इलेक्ट्रॉन क्लोरीन इस साइड में हुई, तो गड़बड़ है यहाँ पर। जब भी डिस्प्रपोर्शनेशन टाइप आ जाए तो आपको सोचना पड़ेगा। यहाँ पर आप पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो देखिए यहाँ पर पांच आ जाएगा, ये तो एक ही रहेगा, तो टोटल क्लोरीन कितनी हुई, छह, छह हुई। तो यहाँ पर आपको तीन लिखना पड़ेगा बच्चे, यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, तीन। तो यहाँ से क्या इक्वेशन निकल के आएगी, three C L two goes to five C L negative plus C L O three negative आएगी मल्टीप्लाई करने के बाद, ठीक। अच्छा, इससे भी क्लियर नहीं हो रहा है तो आपको भाई और भी आसान मेथड से क्लियर करवाने की कोशिश करता हूं मैं आपको, ठीक है। एक बार मैं लिख दूं यहाँ पर क्या क्या लिखा था। यहाँ पर था हमारे पास क्लोरीन, यहाँ पर था सी एल नेगेटिव, यहाँ पर था C L O three negative.
तो आप क्या करो, इस क्लोरीन को अलग अलग लिख लो एक बार ताकि आप पजल नहीं हो। Chlorine plus chlorine goes to C L negative plus C L O three negative, ठीक है। यहाँ क्लोरीन जीरो जीरो, तो यहाँ जीरो से कहाँ आ रहा है सी एल नेगेटिव पे, तो एक इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है गेन। यहाँ जीरो से यहाँ आ रहा है तो तीन दूनी छह में से एक गया पांच, तो प्लस पांच पे, तो पांच इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है बच्चे लॉस। तो इसकी मल्टीप्लाई कितने से करोगे, पांच से, तो देखिए क्या हो जाएगा पांच सी एल, पांच C L plus C L as it is रहेगा, इसकी ये क्या हो जाएगा पांच C L negative plus C L O three negative as it is. अब बोलो पांच क्लोरीन और एक क्लोरीन, छह क्लोरीन हो गई, तो छह क्लोरीन गोज टू पांच chlorine negative plus C L O three negative. अब छह क्लोरीन को मैं लिख सकता हूं ना थ्री सी एल टू, क्योंकि इस इक्वेशन की फॉर्म में लेके आऊंगा ना, तो थ्री सी एल टू, तो पांच C L negative plus C L O three negative, बात तो वही आ गई ना, बोले वही बात आ गई या नहीं आ गई है। तो फाइनली मैं इस इक्वेशन को लिख दूं ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए अच्छी बात है, डायरेक्ट लिख देते हैं। तो फाइनली इस इक्वेशन को मैंने लॉस इलेक्ट्रॉन गेन इलेक्ट्रॉन करने के बाद लिख दिया है three C L two goes to पांच C L negative plus C L O three negative. भाई यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिलेगी ये वाली इक्वेशन बैलेंस करने के लिए, आपको मैं बता दूं। अगले स्टेप पे चलते हैं। जिस साइड जितनी ऑक्सीजन कमी उतने ही पानी डाल दो। इधर है बच्चे तीन ऑक्सीजन, कितनी ऑक्सीजन है तीन, इधर कोई ऑक्सीजन नहीं है, तो इस साइड में कितने पानी डाल दूं मैं, थ्री एच टू ओ डाल दिए उतने ही पानी। आगे चलिए, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी उस साइड उतने ही पानी लिखो। यहां हाइड्रोजन कितनी बचे, छह, छह हाइड्रोजन है, यहां कोई हाइड्रोजन नहीं है। समझो छह हाइड्रोजन यहां पर, यहां कोई हाइड्रोजन नहीं है, तो यहां पर छह पानी डालोगे। जिस साइड हाइड्रोजन की कमी उतने ही पानी डाल दो। छह हाइड्रोजन की कमी थी ना, तो क्या डाल दी मैंने, छह पानी। अब चलो उसे ऑपोजिट साइड उतने ही ओएच नेगेटिव डाल दो। यहां पर छह पानी डाले इस साइड में, इसे उल्टी साइड में, इससे उल्टी साइड में क्या डाल दो, उतने ही ओएच नेगेटिव, छह ओएच नेगेटिव। ठीक है, दोबारा से समझिए आपको क्या करना है। जब आप ऑक्सीजन बैलेंस कर चुके हैं, देखिए आप तक आप ऑक्सीजन बैलेंस कर चुके हैं, तीन ऑक्सीजन तीन पानी डाल दिए। अब क्या करना है आपको, जिस साइड जितनी हाइड्रोजन की कमी है उस साइड उतने ही पानी डालो। यहां पर है बच्चे छह हाइड्रोजन, छह हाइड्रोजन है, यहां कोई हाइड्रोजन नहीं है, तो कमी तो इस साइड है ना हाइड्रोजन की, तो इधर कितने पानी डाल दोगे, छह पानी, सिक्स एच टू ओ। ठीक, अब जिस साइड आपने हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए पानी डाला है उसे ऑपोजिट साइड उतने ही ओएच नेगेटिव डाल दो, तो इस साइड में डाल दोगे आप सिक्स ओ एच नेगेटिव, उतने ही ओएच नेगेटिव। ठीक है, अब फाइनली घटा घटो दीजिए, जोड़ दीजिए इसको। देखिए six O H negative as it is, six O H negative as it is plus three C L two as it is, three C L two. अब थ्री पानी उस साइड में जाकर घट जाएंगे तो क्या हो जाएगा, five C L negative as it is, C L O three negative as it is. ये छह पानी में से ये तीन पानी घट जाएंगे तो यहाँ कितने पानी बच जाएंगे, तीन पानी, three O H negative. Hence finally ये इक्वेशन अब क्या हो गई है, बैलेंस हो गई है बेसिक मीडियम में।
This equation is balanced in basic medium. I hope आप किस, किसी Redox Reaction को BASIC Medium में किस तरह से बैलेंस किया जाएगा वो सीख चुके हैं। तो अब तक हम Redox Reaction में क्या-क्या पढ़ चुके हैं, ऑक्सीडेशन रिडक्शन क्या होता है पढ़ चुके हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करना पढ़ चुके हैं, balancing of redox reaction in acidic medium as well as in basic medium हम क्लियर कर चुके हैं बाय ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जिसमें हम करने वाले हैं आयन इलेक्ट्रॉन मेथड। हालांकि आप इन दोनों मेथड में से कोई एक मेथड भी कर लें तो आपका काम चल जाएगा, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे आपको आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से भी रूबरू करवाएं ताकि आपको Redox Reaction में किसी भी तरह का कोई भी डाउट न रहे। तो chemistry से रिलेटेड और भी अमेजिंग वीडियोस के लिए आप डेली jatainclasses को विजिट करते रहें और बने रहें मेरे साथ। Thank you.